कि देखे दरिट को टिकत मिलेगा तो माल नहीं व कि और अब तो टिकास मिलेगा टो क्षा है चुना लिटत और अच्छी बात है और नहीं चीते तो कम से कम छत्थाल माल तो मिल गया लूट रांसर कि अब इसमें कियो North करेंगी ये तो भ़्लिट-वनुकर से बताय तो यह पूरी तरफ कोशिच करने लेकिन अब उत्तर प्रडेस में तो उनको अपने भीतरी भी रोज का सामना करना पड़ा है चार पांच घंते मोहन भागवत के साथ बंद कमने में एक दो थो जीद भी जाए जए, तो भी विजानसभा में कांग्रेस की सरदश संक्या हमीशा जो है वो व क्याовор ह programme समवेदन फेल रहेगी और हमेशा उसमें चूटका खुर्तरा बना रहेगा बना कई सीटों पर बस्पा चुनाव विधान सवा भी जीतती थी लेकिन अब अपकी बार उन्हों ने वहां से एक छत्री कंडिडेट को टिकट दे दिया है अब वो कितने बस्पाई हैं यह सोध का विशा है महराष्ट और जारखंड में विधान सवा चुनाव है महराष्ट में एक चरण में और जारखंड में दो चरण सीटों के बटवारों को लेकर कुछ उठा पटक खटपट दिखाई रहा था लेकिन नेताओं के सूजबूच के कारण वो खटपट सायद सुल्जा लिया गया वाइनड में चुनाव है लोग सभा का प्रियंका गांधी उमिदवार है अब तक वो परचार कर रहे थी लेकि दिलचास के ऊपके उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रत्रदेश में बिधाहत सवा में कई उनकी जगीए मामलत इंडिया एमे 7 लड़ा अलग से इपना कोई उम्मिदवार नहीं उतारेगी उधर भाजपा गटवंदन तो है ही और इधर बसपा मायवती की पार्टी बसपा भी सभी सीटों पर अपने उम्मिदवार उतारेगी यह चुनाओ उप चुनाओ भी बसपा के राजनितिक भविश्य को लेकर काफी महत्पुर्ण है लोग सभ बसपा में भी नदारा ध्यमावला क्या होगा उत्तर पर्देश में क्या होगा बसपा का विश्य किसी कटबंदर नहीं है इसी मसले पर चड़चा होगी और सांथ साथ से भी के चेर में जो पार्लेमेंटरी पॉब्लीक अफेर्स कमिटी है वहां उपस्तित नहीं पार्लाम पत्रकार है इनके पास चलते हैं लगातार अंबेटकर नावा पर अब सुन रहें तो जेपी साहब से चरा यह खबड़ों की इनालिस सुनते हैं स्वागत है सब्सक्राइश देखे सब्सक्राइब पहली बार उत्तर प्रदेश के उप चुनाव में बहन माया वती पूरे द सर्वाइवल के लिए बहुत ही जरूरी है इस चुनाव में लड़ना क्यों क्योंकि बस्वा का बोट बैंक यहां तक कि बहन जी का सजाती बोट बैंक भी खसक रहा है और काफी तो सेंद पश्मी उत्तर प्रदेश में जहां से बहन जी आती हैं चंद्र सिखार रावन ने लगा दिया है और बागी जो से सुत्तर प्रदेश है उसमें भी जो है पोजिशन क्योंकि लगाता है इनका जंद को समर्फन सिकूर रहा है आपके बिजान सवाचुनाओं में तो जो नौ सीटें हैं इसमें से एक भी सीट पर ब्यस्पी नहीं जीती थी इस बार नौ सीट कर निःट ख़डा कर रही है और एक प्रकार वो पीको पुर्णाखडा करने की कोशिश कर दरी माने वर कांशी सीट वान ने जिस ब्यस्पी को ख़डा किया था और बे इस बी येस प्र ब्यास्त पर अपने अकेले दम पर बीकान पर बिविएस हुआ हो बहुजन समाज के बजय समाज का उन्होंने आवाहन किया हो लेकिन कालांतर में जो है वो सब चीजें द्वस्त हो गई अब यह परिवेक्षक भी कह रहे हैं दली चिंतक भी कह रहे हैं कि क्या बहन जी मानिवर कासी राम जैसा चमतकार दोहरा पाएंगी व्यस्पी को फिर से ख़ड़ा कर पाएंगी क्यों क्यों कि नौशीट में अब यहां भी दो हैं एक बिंदू यह है कि जो नौशीट में इन्होंने खड़ा किया है तो अपना जो भी खरता हुआ कि जो नहीं चुनाव लगती तो पूरी तरह बिखर जाता उसमें बांदने की कोशिस करें कि कितने लोग बंदेंगे दूसरा है कि इस से भले बस्वा को यह इंडिया ग कि जो नौशीटों पर आप चुनाव देख रहे हैं इन सीटों पर कहीं ने कहीं नियत का भी खोट नजर आ रहा है क्यों कि बजाए जो है नौशीटों पर अगर आप दलिटोटों का चाहती हैं तो आप नौशीटों पर हारते या जीते आपको दलिट कंडिडेट ही सब्सक्राइब के लिए तो सब्सक्राइब के लिए तो आप सब्सक्राइब एकता के लिए दलीतों में सब्सक्राइब करने की कोशिश करने पड़ेगी वरना आप रिपब्लिकन पार्टी आफ इंडिया जो एक समय पूरे देश भर में दलीतों की पार्टी एक्स्क्राइब कही जाती थी आज की डेप में बिलकुल महरास में एक-दो पाकेट में शिकूर गई है समात्पराइब हो गई जिस तरह प्रकास अम बेटकर की पार्टी बिलकुल जो है लगभग लगभग समापती हो गई है आप से बता है तो आप उस परह जो है न बनें उसके लिए ज़रूर है कि आप कठोल निर्णा निर्णा चाहिए इसलिए मुझे बहुत सख है कि आप जो सर्वाइब कर पाएंगे आपको जो वोट कटवा की भूमिका आप जैसे देखिए फूर पूर छेत्र जो संसदीर छेत्र है उसमें फाफा महू विधानसवा जो पहले जूंसी व बस्पा के भी MP जीते हैं कई सीटों पर बस्पा चुनाओ विधानसवा भी जीती थी लेकिन अब की बार उन्होंने वहां से एक शत्री कंडिडेट को टिकट दे दिया है अब वो कितने बस्पाई है यह सोध का विशा है वो पेट्रोल बंबों के मालिक हैं उनके पास पैस है पैसे के दम पर उन्होंने बस्पा का ठीकट हासिल किया है कैडर का समर्शन है कि नहीं है यह अब जब चुनाओ आएगा तब पता चलेगा कि उनको कैडर ने कितना समर्शन दिया है वैसे भी फूलपूर शेत्र थाकुर्श बहुल शेत्र नहीं है वो ब्राम्मार मुसल दे दिया तो कितना कर पाएंगी यह पता फिर कई जगह इन्होंने मुसल्मानों को भी टुनाओं मूता रहा है यह तो एक बात हो गई दूसरे बाते यह हो गई कि गोदी मीडिया प्रिंट मीडिया और तमान मीडिया में लगादार यह चल रहा था कि तेजस्वी आदव न ने कहा भी कि हमाला गडवन्दन जीतेगा और सोरें फिर्ते मुख्यमंत्री कहा जाता है कि इसमें लादू प्रसाद यादों ने सार्था खर्सक छेप किया और गडवन्दन को तूटने से बचाया वरना तेजस्वी आदों ने पुब्लिकली कहा कि वो टिकर बटवाले से खुश नहीं है उनके पार्टी की उपेख्षाक्ती तो बहराल इंडिया गडवन्दन तो इस बेल्ट में बच गया दूसरा महारास्त महारास्त में लगाता रहा है कि बहुत उठम पड़क चल रही है और यहां तक हमने प्लांट की गई कि उठागरे की मुलाकात हुई ठर लेकिन उसके बाद जो सीटे बचेंग उसमें और लोंको अजिस करेंगा उसमें जो सफाने यह भी सफा का बताएंगे तो बसाते हैं आपको उनमें सरद पमाल ने बहुत सार्षक जो है लड़ली है स्थेप किया और वहां कभी मामला जो हैस्तू हो गया और यह लोग जो आ अब उत्तर प्रदेश है अख्रेश यादों को हर्याना में नहीं मिला सीट तो उसकी नाला दिये थे तो उन्होंने अपने तलब से उनिलैटरली जो है नौ सीटों में साथ सीटों पर अपने उमिद्वार घोजित कर दिये थे और दो सीट कांग्रेश को देते हुए बताया होने पर यह समझाता हो गया कि नहीं दोनों मिल के लड़ेंगे और जो आपका कांग्रेश का भी जो केंडिडेट होगा वो जो है सपाट के सिंबल पर लड़ेगा देखिए एक को यहां इससे को हैसन दिखेगा और दूसरा जो सबसे बड़ा कालान है कि कांग्रेश के बास के लिए प्रदेश में कए मिले एक अराजना मिस्रा प्रताबगर से मिले हैं बागी तो हमारे क्या से कांग्रेश का लगबख सपाया है इता बिजान सभा चुनाओ अब ऐसे में अगर कांग्रेश मालिये की दो तीन सीट पाब जाए और कांग्रेश की दोनों तीनों सीट लड़ भी जाए एक दोठो जीद भी जाए तो भी विजान सभा में कांग्रेस की सरदत से संख्या हमेशा जो है वो क्या करते हैं संवेदन सील रहेगी और हमेशा उसमें चूट का खर्तरा बना रहेगा क्योंकि ज्यादा लोग होते हैं तो एक निर्धारी संख्या होने के ल संवेशन की तरह जिसमें है परसो उसमें जिसमें चाहिए चला जाए राज सभा की चुनाओ के समय पैसा पकड़ की चला जाए जो भी हो तो इस इसको बचने के लिए कि अगर वो जीद भी जाए तो कम से कम दल बदल न करने पाए इसलिए उस सभा के सिंबल से लड़ेंग अगर कोई सपा से कांग्रेस का भी लड़के विधान सभा में जाए भले वो कहें कांग्रेस है लेकिन जब देने की बारी आएगी तो सपा में ही गिना जाए इसलिए दल बदल में भी फिर उसको दो मनें जो दल बदल के प्रावधान है उसके अनुसार तूट करानी हमेसा इस बात का दर होता कि उनका जो जीता हुआ कंडिडेट है अब यह पंदरा सीट बारा सीट मांग रहते सपा तो कांग्रेस ने का भाई नौ तूम लड़ो हमारे भी जो कंडिडेट को देना चाहते हो उसको अपने सिंबल पर लड़ा दो और आप यहां महरास्त्र मे जो है ज्यादा जो है क्या करते हैं तो पूरी उम्मीद है कि उनका जो है जिस्मेंट उसमें जो है क्या करते हैं हो जाएगा तो उत्तर प्रदेश में भी जो है मामला फंस गया है इस बीच में जो बहराइस कांट में जो सुप्रिम कोल का चाबुक चला चला है और उससे सब हो गया है उसके साथ एक और बहुती बड़ा जादनेटिक डिवलप्मेंट उत्तर प्रदेश में हुआ है जिससे आपका मोदी एंसाह की जो दुपली है उसके कांग खड़े हो क्यों कि चार पांच घंते मोहन भागवत के साथ बंद कंबने में वन टूवन योगी और मोहन भागवत की बात हुई है है और यह माना जा रहा है कि जो है वो और योगी को पूरी तरह राश्ठी परितर्षे पर प्रुजेक्ट करने का जो है वो और क्या वो क्या तेह कि योजना चल रही है क्योंकि योगी ही इस समय सबसे हार्ड चेहरा जो इस आपको आ jag combines me चुनाओं में योगी के पोस्टर जगा जगा लग जायते और योगी का उसमें सूत्रवा के लिखा था कि बटोगे तो कटोगे इसलिए एक जुट और उस पर आप यक्सन हुआ और उसको जो है क्या करते हैं चुनाओं आयो के आदेश से इनको हटाना पड़ा तो महारास के होगी और महारास का चुनाओं है और मुख्ष प्रसान मंत्री आपके जो है अग्दम हर्याना डियाइन से विदेश यात्रा पर चले गए जबकि इनको जो है आपका महारास में जैसे हर्याना में इन्होंने बहुत अंतिम समय में एक दो टो किया बागी सब हड़ गए उस पूरा जो है सम्मावना पाई जा रही यह आसंका है कि जो है यह हर्याना के सिस्टम को महारास में दोहराना चाह और इंडिया गष्बंदन में सरत पुमार आपके नाना पटोले और जो ठराट यह सब जो आपके इनके नेता हैं इंडिया गष्बंदन के वो लोग भी पर इसका फाइदा बीजेपी न उठा सकते हैं अब वहां कभी कहने कि सिंदे और फरनवीस में वह है तो कभी कहने कि यहां चख़बरें आ रही है कि फरनवीस कंपनी जो है वह सिंदे और अजीद पमाद दोनों को निफ्टाने में लगी हुई है तो यह सब क्यास बाजी है पक्ष में भी हो सकती है कि करामाद भी हो सकती है यह तो जब चुनाव होगा निकले रहा पता चाहिए उत्तर प्रदेस में तो यह पूरी तरह कोशिस करना है ल प्रदेस के पत्रकार जहां योगी जी के समर्थन में सोचल मीडिया पर पूट पले हैं वहीं एक जादी विसेश के पत्रकार और समिक्षक योगी जी पर जातिवाद का रोप लगाते हुए जो है वह क्या करते हैं उनके जो है विपक्ष में कोई भी ऐसी बात नहीं है जि यहां वो दोनों मामला वह भी अंतर विरोष से जीते हैं लेकिन इनका इनकी एक स्टाइल यह जब चुनाव जीते हैं तो मुहलाल सिंग हो जाते हैं हम मुहलाल सिंग आज का ये दिन इनकी वज़ा से देखने को मिला अरे मैं तो बाबरी मस्जित के विद्वन्स का प्रट सब्सक्राइब कर देखने के लोग नहीं माने उन्होंने तो दिया तो फिर उसी सेंट्राइब से नाउंस करने लगे कि आज का दिन आडवानी जी की वज़े से आया है आज का दिन अटल भिहारी बाच वेई की वज़े से आया है तो मुहलाल सिंग है यह तो रिजल्ड को में पक्ष में कैसे भजाया जाता है इनसे जो है ज्यादा कोई जानता ही नहीं और इनका अफवासंत्र इतना मजबूत है कि यह 15 मिनट में पूरे देश व्याबी प्रसारण कर देते हैं आपका जो है भाराइज का दंगा ही है माल दिजिए दंगे में जो गोली लगी और तो राम मिस्रा जी मारे गए जो चट पचल के जंडा फैरा रहते हैं मतलब उनका जंडा इसलामी जंडा उतार के बारजा तोड़के उन्होंने भगवा जंडा फैराया था उनको था इसके पहले बड़ा चार्चर किया गया इनके पूरे आइटी सेल ने उसका रूपक बन पूलिस ने योगी की पूलिस ने पोस्मार्टम रिपोर्ट जारी करके कटेरिकल खंडन किया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ तो यह जूट बोलने में इनका कोई मुकाबला नहीं है तो पता नहीं रात में सोते समय भी जूट बोलते होंगे कि मैं जाग रहा हूं आप देख रहे हैं इतना जूट बोलते हैं आप में दूल योगते हैं आप जो मान ले दस में भी माना तो माना ना यह सदिये सब फूलपूर में जितंदर सिंग हैं यह बाभु साब हैं कटेहरी में अमित वर्माय बस्पा के उमिद्वार का नाम ले रहा हूं मजवा में दीपूत अथिवारी हैं पंडीजी हैं कुंदर की में रफाउत उतल्ला हैं और करहल में अवनिश कुमार साख के हैं यह बस्पा के उमिद्वार और यह आकड़ा मेरे पास है कुछ नाम तो अभी कल नॉमिनेशन है और आज तक शायद अभी तक बात करते वक्त लिस्ट जारी हुई कि नहीं जारी बीजेपी का तो हो गया इतना मौ से सीसा मौ कांपूर से विरेंद शुकला है अब आप जानते हैं इसको हम अपने मुह से क्या कहें देखिए दलित को टिकट मिलेगा तो माल नहीं मिलेगा अब यह अरोब अब इसमें कितना सर्वाइब करेंगी यह तो दलित कैडरी अच्छी तरह से बताएगा जानता होगा आपके वह चले गया है तो तो सारे फैल गए मैक्सिमम तो सब्सक्राइब का घरता जा रहा है क्या पार्टी के अंदर कोई असेस्मेंट नहीं करता है कि क्यों हो रहा है यह वहां तो एक सुप्रीमों है सर्वे सर्वा थोड़ा सा अकास हानन ने पिछले चुनाओं में कुछ कहने की कोशिस की थी कि नहीं भास्वा जो सब्सक्राइब का औरियंटेशन इन्हों ने कराया है कि जब तक बहेंज यह जो कह रही है उससे इतर तुमको कुछ नहीं बोलना है तो सवाल इस बात का है कि विदेन सुपला जो है सिसा महूस है आप बताई कि कैटो दलिज प्रत्यासी खड़े हुए आप बताईए अब हुआ है तो अब करके टाइद्व को बड़ी उतरा जैन मुझद दा च्छत्री शरीर से इतने तिर्जंकर हुए सब्सक्राइब करेंगे लिए अगरवाल बनिया अगरवाल मित्तल केजरी वाल इस टाइप के लोग ज्यादा तर जैन सब्सक्राइब करेंगे लिए और प्लस अपनी जादी का बोट लेने के लिए सब्सक्राइब कितना उनको उनके शेतर में लोग है अब इसका तो आगड़ा मेरे पास फिल्हाल इस वक्राइमा पेसी जो उत्तर प्रदेश और बिहार को हम समझ रहे हैं कि बश्मास से अगर ठाकुर प्रतियाशी भी हूं तो जीतने कि संभावना नहीं हो तब तक उनके ज जो लोग सक्री हैं जो लोग जावरूग हैं और जान रहें कि परोग सुरूफ से यह भाजपा को जिताने के लिए यह सब किया गया है तो वह वोट भी इस बार पिछली बार नहीं मिला था बस्पा को आपको वह वोट ट्रांसफर हो गया थे इंडिया कर बंदर में ट्रां साथ पर गया तो कांग्रेस साथ गई वो वोट फिर से वापसी के लिए तैयार है क्योंब उस वोट को लग रहा है कि राहुल गांधी और प्रिंका गंधी और दोसरा उ नियुक्रा मुद्य कांग्रेस और दूसरा जो मुसलिम बोट माने वर्कासी नस्बंदी की बात चलाई गई थी पूरे देश पर नस्बंदी संजय गाधी ने थोपी थी उस नस्बंदी और उसके कारण भी जो है लोगों का बहुत ही मोह भंग हुआ लड़का होना जो है सबसे बड़ी क्वालिफिकेशन माने जाती है पित्र को तरने के लिए मुँव में मुखाग देने के लिए तो लड़का होना किसी भी कम्यूनिटी में सबसे बडी बात समझी जाती है जितना लड़के के एजूकेशन पर खर्च होता है, जितना उसके पैदा होने में उस्षचो का महाल होता है, उसके विपरीत लड़कियों के पैदा होने के बाद पूरे घर में मातम जैसा था यह भ तो नहीं होता क्यों को लगता है कि नई पिढ़ी की एक गणी का घर में या लगई लेकिन बागी लोगों के लिए चाहे वो किसी कम्यूनिटी के हो उन्हों में पुत्र होना बहुत जरूरी है कि घर का ये मालिक होगा घर का जो है क्या के दो यह मामला था मुसल्मान तो थे ह दूसरे बई हिंदू बी थे, जो बिलकुल नइब आपका पूरा संग परिवार रहे था जो नस्वनदी के विरुद्ध था, उनका था कि जदा से जदा हिंदू पैसा करो, तो अगर जदा से जदा हिंदू पैसा करो, तो नस्वनदी बंद करना पड़ेगाना, अगर नजबंदी आप करेंगे तो ज्यादा ज्यादा बच्चे कहां से पैदा हों यह दूसरी बात है कि महंगाई और सामाधिक व्योस्ता को देखते हुए सब कि मन में हुआ इमेन के मुसल्मान भी जो पढ़े लिखें हैं कि भाई हमादे ज्यादा बच्चे होंगे तो हमादे रिसोर्स कम होंगे मेरी पतनी की सेहत खराब होगी कल नामनेशन हो जाए उसके बाद जब एलेक्शन एलेक्शन तेरह के बीस तारी को है ना सब्सक्राइब तेरह तारी को है और 23 को एक ही साथ सब का नतीजा आएगा तो एक बार एलेक्शन तेरह तारी को हो जाएगी तब तक देखते हैं क्या होता है वैसे उत्तर प्रदेश में पहली बार बस्पा जो है उप्चुनाओ लग रही है उनका भविश्य क्या होगा आप खुदी मुल लांगन कीजिए हम लोग अपने साथ से करते रहेंगे शुग्रिया देखते रही हैं विट कर नाम के शुग्रिया सर्थ थैंक यू